हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है Knowledge All About के इस वीडियो में। मैं हूं Shravan Patwa. आज हम सभी जानेंगे SSC का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मोबाइल और Computer से फ्री में कैसे करते हैं। SSC के अंतर्गत होने वाली भर्ती MTS, JHT, C C H S L, C G L, C P O, S I, G D constable, L D C, D E O, J S A, stenography, C and D इत्यादि के लिए रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। तभी आप इन सभी भर्ती के लिए SSC के पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। मैं आप सभी को पूरी जानकारी Step By Step बताने वाला हूं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा। इसी के साथ आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। आप अपने मोबाइल और पीसी में अपने ब्राउज़र को ओपन करें। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद गूगल में जाकर SSC टाइप करें। SSC टाइप करने के बाद आपको Staff Selection Commission का इंटरफेस सामने दिखाई देगा। S S C dot N I C dot in यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस पे आपको इस होम Staff Selection Commission पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप SSC के होम पेज पे चले जाएंगे। यहाँ पे आपको राइट साइड में लॉगिन, पासवर्ड और कैप्चर कोड दिखाई देगा। इसमें आपको सब सर्वप्रथम फॉरगेट पासवर्ड के नीचे जो है न्यू यूज़र रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। New new user register now पे क्लिक करने के बाद आपको जो है एक बेसिक डिटेल्स का फार्म शो करेगा। SSC का रजिस्ट्रेशन तीन चरणों में कंप्लीट होता है। सबसे पहले बेसिक डिटेल्स, सेकंड में एडिशनल एंड कंटेक्ट डिटेल्स, उसके बाद फ़ोटो एंड सिग्नेचर डिटेल्स। तो इसमें आपको सबसे पहले बेसिक डिटेल्स वाले फॉर्म को भर लेना है। इसमें आप देख रहे हैं कि do you do you have Aadhaar, यदि आपके पास आधार कार्ड है तो यस क्लिक करें, नो है तो नो पे क्लिक करें। जिनके पास आधार कार्ड नहीं है वो टाइप्स ऑफ आईडी, इसमें बहुत सारे आईडी दिए हुए हैं, उसमें से किसी एक का चयन करके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जिनके पास आधार कार्ड है वो यस पे क्लिक करें। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आधार, वेरीफाई आधार, नेम, यहाँ नेम वाले भाग में आपको आपका दसवीं के सर्टिफिकेट के आधार पे नेम को भरना है। और ध्यान रहे इसमें श्री, श्रीमती, एसएमटी इस प्रकार का किसी भी प्रकार का लेटर उपयोग नहीं करना है।
उसी प्रकार फादर्स नेम में भी दसवीं के सर्टिफिकेट में जो फादर्स नेम है उसी को भरना है। एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ टू सी में दिया है you have every change name, क्या आपने कभी अपना नाम चेंज कराया था? यदि आप कराए हैं तो यस पे क्लिक करें। यस पे क्लिक करने के बाद न्यू नेम और चेंज नेम, इसका आपको यहाँ पे डिटेल भरना है। नहीं कराए हैं तो नो पे क्लिक करें। उसके बाद फादर्स नेम टेंथ के सर्टिफिकेट के आधार पर वेरीफाई आधार, मदर्स नेम भी आपका दसवीं के सर्टिफिकेट में जो दिया हुआ है उसी को भरना है। एक चीज़ हमेशा ध्यान दें कि यहाँ पे जो फादर्स नेम के बारे में बताया गया है कि एम आर श्री लेट इस टाइप का किसी भी प्रकार का वर्ड इस्तेमाल नहीं करना है। डायरेक्ट जैसे आपका पापा का नाम राजू है तो डायरेक्ट राजू डालना है, श्री नहीं लगाना है। उसी प्रकार मदर्स नेम भी आपको भरना है। डेट ऑफ बर्थ दसवीं के सर्टिफिकेट में जो आपका date birth date of birth है उसी को भरना है। वेरीफाई मेट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन डिटेल्स आपको भरना है। एग्जाम बोर्ड कौन सा है आपका, Chhattisgarh, Chhattisgarh board of secondary education. Verify करना है इसको आपको, वेरीफाई वेरीफाई करना है। रोल नंबर में आपका जो दसवीं के सर्टिफिकेट में रोल नंबर दिया हुआ है उसी रोल नंबर को भरना है। इसमें सिर्फ please enter roll number without any special character के ही भरना है, सिर्फ रोल नंबर आपको भरना है। वेरीफाई रोल नंबर किस सन में आप पास हुए थे उसको भरना है, वेरीफाई करना है। Gender gender verify gender, level examination qualification, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितना है उसको यहाँ पे फिलअप करना है। साथ ही यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी उपयोग करना है जो आपका चालू हालत में हो। किसी ऐसे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर का उपयोग ना करें जिसमें आपका अकाउंट बनाने के समय वेरी ओटीपी जाने के बाद वेरीफाई ना हो सके, और वह मोबाइल नंबर ही दें जिसमें आपका इनकमिंग आउटगोइंग कॉलिंग चालू हो। यहाँ पे आपको लास्ट में स्टेट, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उसको करने के बाद सेव बटन पे क्लिक करना है। तो इस फॉर्म को मैं भर लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे की प्रक्रिया बताता हूँ। सेव बटन को क्लिक करने के बाद आपको जो है इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी शो करेगा। यहाँ पे आपको कंफर्म और कैंसिल दो बटन का ऑप्शन देगा, इसमें कंफर्म बटन पे क्लिक करें। कंफर्म बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है बेसिक डिटेल्स इस प्रकार का एक इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको क्लोज बटन पे क्लिक करना है।
क्लोज बटन पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार का मैसेज दिखाई देगा। इसमें बताया गया है कि यदि चौदह दिन के अंदर आपके पास जो मोबाइल पे और ईमेल पे जो ओ टी पी आया है, लॉगिन ओ टी पी और पासवर्ड, उसको यदि एक्टिवेट नहीं करेंगे तो यह ऑटोमेटिकली जो है डिलीट हो जाता है चौदह दिन के अंदर। सो प्लीज़ इसे तुरंत एक्टिवेट कर लें और इस प्रकार जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो कर रहा है उसे कहीं नोट करके लिख लें। उसके बाद ओके बटन पे क्लिक करें। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आप अपने मोबाइल के मोबाइल नंबर के टेक्स्ट बॉक्स और अपने ईमेल आईडी पर देखेंगे कि इस प्रकार का आपको एक मैसेज मिला होगा। यह आपको आपको ईमेल का मैसेज दिखाई दे रहा है। इस प्रकार आपके ईमेल पर मैसेज आया होगा और दूसरा जो मोबाइल पे ईमेल आया होगा, सॉरी मैसेज जो आया होगा वो इस प्रकार होगा। इसमें जो पासवर्ड दिया होता है आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे, दोनों का पासवर्ड सेम होता है। तो आप इसे पासवर्ड को लॉगिन करने के समय जो है आपको यहाँ पे email ID, your registration number दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपके पास आया है और यहाँ पे पासवर्ड जो आपके ईमेल पे और मोबाइल पे दोनों का सेम पासवर्ड है उसको यहाँ एंटर करना है। उसके बाद इस कैप्चर कोड को यहाँ पे एंटर करने के बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको जो है dear candidate this is your first login, please change your password का एक मैसेज दिखाई देगा, जिसमें आपका चेंज पासवर्ड लिखा है, जिसके नीचे आपको ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर लिखा होगा। इस प्रकार आप यहाँ पे यहाँ पे ओल्ड पासवर्ड जो आपके पास मोबाइल और ओटीपी पे जो ओल्ड पासवर्ड आया है, मोबाइल और ईमेल आईडी पे जो ओल्ड पासवर्ड आया है उसको डालना है और न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड आपको एक नया स्ट्रॉन्ग पासवर्ड एट कैरेक्टर का बनाना है। इस प्रकार देख सकते हैं ओल्ड पासवर्ड और न्यू पासवर्ड। न्यू पासवर्ड में एट कैरेक्टर का मिनिमम होना चाहिए, जिसमें आपका one capital letter, one number and one special character से बना होना चाहिए। इस प्रकार न्यू पासवर्ड बनाने के बाद कंफर्म पासवर्ड उसी को ऐड कीजिए। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको your password has been change successfully, please log in to continue ऐसा मैसेज आपको स्क्रीन पर शो करेगा। सो प्लीज़ इस पर आज आप क्लोज बटन पे क्लिक करें। क्लोज बटन पे क्लिक करने के बाद आपको जो है लॉगिन वाले भाग पे फिर से जाना है, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड जो अभी आपने नया पासवर्ड बनाया है, एक कैप्चर कोड जो दिया हुआ है उसको एंटर करना है। एंटर करने के बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है।
लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आपको बेसिक डिटेल्स वाला फिर से फॉर्म दिखाई देगा। यदि आपको लगता है कि आपने कोई त्रुटि भर दिए हैं तो आप एडिट बटन पे क्लिक करके फिर से एडिट कर सकते हैं। यदि आपका लगता है कि सभी चीज़ सही है तो आप नीचे स्क्रॉल करके सबमिट बटन पे या नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है तीन चरणों में होता है। यहाँ पे बेसिक डिटेल्स हो चुका है, एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स, उसके बाद डिक्लेरेशन का मैसेज आएगा। इस तरह नीचे आप देख सकते हैं सेव नेक्स्ट रीसेट क्लोज का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इसमें आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स वाले फॉर्म को भरने के लिए ऑप्शन आएगा। इसमें नेशनलिटी, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, आपका कोई पहचान चिन्ह, are you person with ventures disability यदि है तो नो या यस, यस पे क्लिक करेंगे तो आपको उसका टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटी के बारे में यहाँ फिल करना होगा, नहीं है तो नो पे क्लिक करें। साथ ही डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर भी ऐड करना होगा यदि आप यस करते हैं तो। साथ ही इसमें permanent address, state, district, pin code, आपका जो एड्रेस एज परमानेंट एड्रेस जो है उसको यस या नो यस कर दें, जो भी आप यहाँ फिलअप करेंगे। उसके बाद सेव पे क्लिक करके नेक्स्ट करना है। इस प्रकार आपका present address and permanent address same है तो यस पे क्लिक करें और नहीं है तो नो पे क्लिक करके आपको प्रेजेंट एड्रेस का फॉर्म भी भरना पड़ेगा। सेम है तो यस पे क्लिक कर दें। उसके बाद सेव बटन पे क्लिक करें। इस प्रकार आपको additional and contact details are saved successfully का मैसेज डिस्प्ले करेगा, जिसमें आप क्लोज बटन पे क्लिक करें। उसके बाद आपको डिक्लेरेशन का एक मैसेज यहाँ पे दिखाई देगा, उस पर I agree पे क्लिक करें। I agree पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले टेक ड्राफ्ट प्रिंट पे क्लिक करके आप अपना डिटेल्स को एक बार चेक कर लें। उसके बाद फाइनल सबमिट पे क्लिक करें। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको एंटर ओटीपी का एक मैसेज शो करेगा, जिसमें आपके पास मोबाइल ओटीपी और ईमेल ओटीपी दिया हुआ होगा। आप इसमें से मोबाइल ओटीपी को भी एंटर करके यहाँ पे सब प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकते हैं, या आप ईमेल ओटीपी को भी भर के इस प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकते हैं। इस प्रकार ओटीपी और कैप्चर कोड डालने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक करें।
सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको इस प्रकार का मैसेज डिस्प्ले करेगा, you have successfully completed your registration, your registration number इतना। आपका जो है रजिस्ट्रेशन अब कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद ओके बटन पे क्लिक करें। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद जो है आपका प्रोफाइल जो रजिस्ट्रेशन हो चुका है आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से लेटेस्ट नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से जो भी पोस्ट SSC के अंतर्गत आया होता है वह आपके प्रोफाइल पे शो करेगा। साथ ही आप यहाँ पे एप्लीकेशन हिस्ट्री, जितनी बार आप एप्लीकेशन यहाँ पे भरे होंगे वो दिखाई देगा। यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन, आप अपने रजिस्ट्रेशन को मॉडिफाई भी कर सकते हैं। रिजल्ट्स मार्क्स यहाँ पे दिखाई देता है जो आप एग्ज़ाम दिलाए होते हैं उसका। उसके बाद यहाँ पे लॉग आउट बटन पे क्लिक करें। इस तरह मैंने आपको SSC का रजिस्ट्रेशन पीसी के माध्यम से किस प्रकार करते हैं यह मैंने आपको बता दिया है। अब आपको मोबाइल के माध्यम से रजिस्ट्रेशन कैसे करना है यह मैं आपको बताने वाला हूँ। इस तरह ये मेरा थंबनेल है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि SSC का रजिस्ट्रेशन बिल्कुल निःशुल्क होता है। आप अपने मोबाइल और कंप्यूटर के माध्यम से भी कर सकते हैं। मैंने कंप्यूटर के माध्यम से बता दिया है और मोबाइल के माध्यम से किस प्रकार करना है यह आप देख सकते हैं। आपको अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपका जो राइट हैंड साइड के टॉप में ब्राउज़र में गूगल क्रोम इस्तेमाल करते हैं तो उसमें तीन डॉट दिखाई देगा। इस प्रकार आपको तीन डॉट दिखाई देगा। इस तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद आपका इंटरफेस ब्राउज़र का इस प्रकार दिखाई देगा, जिसमें आपको डेस्कटॉप साइट दिखाई देगा। Desktop site by default off रहता है। इस इसमें जो चेक बॉक्स दिया हुआ है उस चेक बॉक्स को क्लिक करके एक्टिव करें। एक्टिव करने के बाद जो है आपका इंटरफेस इस प्रकार दिखाई देगा। मोबाइल का इंटरफेस इस प्रकार दिखाई देगा। इसमें आप आसानी से इसको अपने मोबाइल के होम पेज में जूम करके, होम पेज पे जो शो कर रहा है उसको जूम करके आप आसानी से इस तरह से यहाँ पे लॉगिन करके पासवर्ड डाल के और आप लॉगिन हो सकते हैं। साथ ही यहाँ पे न्यू यूज़र पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों, आपने न जाने अब तक कितने पैसे खर्च कर दिए होंगे, लेकिन यह बिल्कुल निःशुल्क होता है SSC Registration. साथ ही एसटी, एससी और ऑल ओवर महिला कैटेगरी का किसी भी पोस्ट के लिए SSC निःशुल्क फॉर्म आवेदन करवाती है। जनरल और ओबीसी वालों का सौ रुपये सिर्फ चार्ज लगता है और आप लोग कैफ़े में जाके न जाने कितने पैसे देकर चले आते हैं। इसलिए मैं आपको मोबाइल के माध्यम से ही और स्वयं, यदि आपके पास पीसी कंप्यूटर है तो आप स्वयं से इसे फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों, आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही यदि रजिस्ट्रेशन से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आपका हेल्प करूंगा। तो इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अलग वीडियो में अलग टॉपिक के साथ। दोस्तों, आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी प्रकार के तरह-तरह के नोटिफिकेशन हम आपको लेकर अपने चैनल में आते हैं सिर्फ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग अच्छी-अच्छी जानकारी मेरे माध्यम से और मेरे चैनल के माध्यम से सीख सकें। तो प्लीज़ आप अपने सब्सक्राइब जो किए हैं उसमें एक बेल आइकन दिया होगा, उस बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलती रहे। Thanks for watching, धन्यवाद।